तो अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं प्रधानमंत्री यशस्वी स्कीम के बारे में। और इस स्कीम को डिस्कस करने का पीछे का रीज़न ये है कि 25 जनवरी को पीआईबी में एक पूरा का पूरा एक आर्टिकल इस स्कीम पे बेस आया था, तो उस हिसाब से हमारे लिए स्कीम काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। अगर हम यशस्वी स्कीम के फुल फॉर्म की बात करें तो उसका फुल फॉर्म है young achievers scholarship award scheme for a vibrant India. Basic aim इस स्कीम का ये है कि एक तरह से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इस स्कीम के ज़रिए फाइनेंशियली वीकर और नीडी स्टूडेंट्स को इंकरेज करना चाह रही है ताकि वो अपनी स्टडीज़ को कंप्लीट कर सकें। लेकिन ये बात याद रखना कि जिन स्टूडेंट्स की हम बात कर रहे हैं वो या तो ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हों, या फिर इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास से बिलोंग कर रहे हों, या फिर डी नोटिफाइड ट्राइब से बिलोंग कर रहे हों। इन तीन कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट्स की हम बात कर रहे हैं। अगर बात करें ड्यूरेशन की तो देखो इस स्कीम के पाँच कंपोनेंट हैं और हर एक कंपोनेंट अपने अपने पर्टिकुलर ईयर में गवर्नमेंट ने लॉन्च किया था। लेकिन प्रधानमंत्री यशस्वी स्कीम ओवरऑल बात करें तो 2021-22 से लेकर 25-26 गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसको चला रही है। ठीक है, कंपोनेंट की बात करें, पाँच कंपोनेंट है। Pre matric scholarship scheme, post matric scholarship scheme, top class school education, top class college education and construction of hostel for OBC boys and girls. ठीक है, अब मेरी बात सुनिए, टॉप क्लास स्कूल एजुकेशन और कंस्ट्रक्शन ऑफ हॉस्टल, क्या किसी और स्कीम में हमने इनको पढ़ा है? कोई स्कीम ऐसी याद आ रही है जिसमें हमने इनको पढ़ा होगा? देखो टॉप क्लास स्कूल एजुकेशन को हमने पढ़ा है, एक स्कीम हमने पढ़ी है श्रेष्ठ स्कीम, याद है? हमने इनफैक्ट इसको क्विज में भी लिया था, श्रेष्ठ स्कीम। देखिए याद रखना ये सिर्फ और सिर्फ शेड्यूल्ड कास्ट स्टूडेंट के लिए ही था श्रेष्ठ स्कीम। इस स्कीम में यशस्वी स्कीम ओबीसी के लिए, इकोनॉमिक बैकवर्ड क्लास के और डी और डी नोटिफाइड ट्राइब के लिए। और कंस्ट्रक्शन ऑफ हॉस्टल की बात करें तो हमने एक स्कीम पढ़ी थी, प्रधानमंत्री अजय स्कीम, याद है कि नहीं याद है? हमने इसको भी टेस्ट में इंक्लूड किया था, अजय अनुसूचित जाति अभ्युदय योजना। इस स्कीम का एक कंपोनेंट था बाबू जगजीवन राम छात्रावास योजना, ठीक है, जिसको, जिसमें हमने कंस्ट्रक्शन ऑफ हॉस्टल के बारे में पढ़ा था, ठीक है, लेकिन वो भी सिर्फ और सिर्फ शेड्यूल्ड कास्ट के लिए था, ठीक है ना। मतलब कंपेरिजन करते हुए चलोगे ना तो जल्दी आसानी से आपको याद होगा, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम की, जो कि पहला कंपोनेंट है। अगर हम बात करें इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो जो इनकम ऑफ पेरेंट्स या गार्जियन होना चाहिए वो ढाई लाख रुपए पर एनम से कम होना चाहिए, पहला कंडीशन। दूसरा कंडीशन कि जिस स्कूल में बच्चा पढ़ रहा है वो सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट स्कूल ही हो। देखो सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट स्कूल है, गवर्नमेंट एडेड स्कूल की अगर बात करें तो वो भी इंक्लूड नहीं है, ठीक है। जो बच्चा क्लास नाइन्थ और टेंथ में पढ़ रहा है in case of pre matric scholarship scheme, वो तभी एलिजिबल जब वो स्कूल गवर्नमेंट स्कूल हो, ठीक है। और इस स्कीम को छोड़ के बच्चा किसी और स्कीम का फ़ायदा ना ले रहा हो, ठीक है। Scholarship holder must not hold any other scholarship. कई ऐसे स्टेट गवर्नमेंट होते हैं जो अपनी तरफ से स्कीम चला रहे होते हैं, तो ऐसा नहीं है अगर इस स्कीम में बच्चे को बच्चे को फ़ायदा मिल रहा है तो किसी और स्कीम में वो पार्ट नहीं लेना चाहिए, ठीक है, लास्ट कंडीशन ये है कि जो स्कॉलरशिप है वो सिर्फ एक पर्टिकुलर क्लास के लिए अवेलेबल रहेगी फॉर वन ईयर। ठीक है, मान लो अगर बच्चा नाइन्थ क्लास में पढ़ रहा है, नाइन्थ क्लास में किसी कारणवश अगर वो फेल हो जाता है तो ऐसा नहीं है उसको फिर से स्कॉलरशिप मिल जाएगी, ऐसा नहीं है। नाइन्थ क्लास में मिल गया, अगर पास हो गया टेंथ क्लास में जा रहा है तो टेंथ क्लास में मिल सकता है इन बे अगर, अगर वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को मीट कर रहा है। सो मैं आ गया एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। कुछ और, कुछ और इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया को भी हम देख लेते हैं। पहला क्राइटेरिया ये है कि बच्चा अगर कोई स्कूल डिसिप्लिन को वॉयलेट कर रहा है या फिर कोई टर्म्स और कंडीशन को वॉयलेट कर रहा है तो उस केस में इस स्कीम के ज़रिए उसको फ़ायदा नहीं मिलेगा, उसी टाइम उस स्कीम से उसको बाहर कर दिया जाएगा। कोई भी टर्म्स और कंडीशन और कोई भी स्कूल के डिसिप्लिन को वॉयलेट ना किया जाए बच्चे द्वारा। दूसरा, जनरली जो माइग्रेशन है ना from one institution to another institution is not allowed. Generally मान लो किसी केस में अगर एक गवर्नमेंट स्कूल से दूसरे गवर्नमेंट स्कूल बच्चा जाना चाह रहा है तो जनरली इस स्कीम में अलाउ नहीं है, ये कंडीशन याद रखना। जनरली माइग्रेशन अलाउ नहीं है, एक्सेप्शन केस में हो सकता है, लेकिन migration from one institution to another institution not normally allowed, normally allow नहीं है। ठीक है, तीसरा इंपॉर्टेंट कंडीशन ये है कि एक पेरेंट्स में मैक्सिमम दो लड़कों को ही स्कॉलरशिप मिल सकता है, लेकिन ये कंडीशन लड़कियों पे अप्लाई नहीं है। अगर ती-, अगर किसी पेरेंट्स के तीन लड़कियां हैं या फिर चार लड़कियां हैं तो वो चारों या तीनों लड़कियों को भी स्कॉलरशिप का फ़ायदा मिल सकता है, लेकिन लड़कों के केस में सिर्फ और सिर्फ दो लड़कों को ही स्कॉलरशिप का फ़ायदा मिल सकता है। ठीक है, एक अच्छी कंडीशन और है कि एटलीस्ट जो फाइव परसेंट स्टूडेंट हैं जो इस स्कीम के अंदर इनको फ़ायदा मिलेगा, एटलीस्ट फाइव परसेंट स्टूडेंट जो होने चाहिए वो डिसेबिलिटी क्राइटेरिया होने चाहिए या फिर वो दिव्यांग कैटेगरी से होनी चाहिए। ठीक है, पाँच परसेंट जो रिजर्वेशन रखा गया है student belonging from disability criteria. ठीक है, और साथ में थर्टी परसेंट जो बेनिफिशरीज हैं वो गर्ल्स के लिए रिजर्व रखा गया है। ठीक है, ten thirty percent of the scholarship है वो गर्ल्स स्टूडेंट्स के लिए रिजर्व रखा गया है। ठीक है, हमने प्री मैट्रिक का पढ़ लिया, अब हम बात करते हैं पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम के बारे में। तो देखिए, जब हम बात करते हैं पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप की, इसका मतलब है टेंथ क्लास के बाद, ठीक है, टेंथ क्लास के बाद से लेकर पोस्ट ग्रेजुएशन तक स्कॉलरशिप दिया जाएगा गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट द्वारा स्कॉलरशिप दिया जाएगा for in case of post matric scholarship. ठीक है, अच्छा एक चीज़ हमने छोड़ दिया एकेडमिक अलाउंस के बारे में। प्री मैट्रिक केस में जो पर ईयर आपको एकेडमिक अलाउंस दिया जाएगा फोर थाउजेंड रुपीज़। ठीक है, तो याद रखना four thousand per year academic allowance दिया जाएगा गवर्नमेंट द्वारा in case of pre matric scholarship. Okay, post matric की बात करें तो पोस्ट मैट्रिक का भी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया लगभग सेम है। इनकम जो होनी चाहिए वो ढाई लाख रुपए पर एनम से कम होनी चाहिए। ठीक है, post matric scholarship graduation post graduation level तक स्कॉलरशिप दिया जाएगा। लेकिन ये एक इंपॉर्टेंट केस है, उसको आप ये या, या, याद रखिएगा कि अगर कोई स्टूडेंट पोस्ट ग्रेजुएशन परस्यू कर रहा है इन मेडिसिन, ठीक है, उसको स्कॉलरशिप इस स्कीम के अंडर वो तभी एलिजिबल है जब वो कोई प्रैक्टिस में नहीं है। जनरली मेडिसिन केस में स्टूडेंट जो होते हैं वो प्रैक्टिस कर रहे होते हैं, तो प्रैक्टिस के जरिए उनको कुछ एक्स्ट्रा इनकम मिल जाती है। लेकिन इस स्कीम के जरिए अगर कोई बच्चा पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहा है मेडिसिन में तो उसको स्कीम में का फ़ायदा तभी मिलेगा, उसको स्कॉलरशिप तभी मिलेगा only if he is not allowed, not allowed to practice during the period of their course. ठीक है, अगर वो प्रैक्टिस कर रहा है तो फिर उसको पोस्ट ग्रेजुएशन स्कॉलरशिप नहीं मिलेगा इस स्कीम के अंडर।
ठीक है। और दूसरी बात, वो, वो एक केस वो भी सिमिलर है कि मैक्सिमम एक पेरेंट्स के मैक्सिमम दो लड़कों को ही स्कॉलरशिप मिल सकता है, लेकिन लड़कियों को कोई ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, तीन चार लड़कियां हो तब भी इसको स्कॉलरशिप मिल सकता है पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप के अंडर, ठीक है। और कोई और स्कॉलरशिप होल्ड ना कर रहा हो बच्चा अगर ये इस स्कीम में वो पार्टिसिपेट कर रहा है तो। अब बात करते हैं एकेडमिक अलाउंस की। तो एकेडमिक अलाउंस जो मैक्सिमम अलाउंस है वो ट्वेंटी थाउजेंड है, जो मिनिमम अलाउंस है वो है five thousand, depending upon different category of courses. अब ये कोर्सेज आप लोग पॉज करके एक बार देख लेना, इसको याद कर लेना, ठीक है, एक तरह से इंपॉर्टेंट है। तो याद रखना मिनिमम फाइव थाउजेंड है, maximum twenty thousand. Pre matric case में क्या था, four thousand, four thousand per annum, ठीक है, फोर थाउजेंड पर एनम। इस केस में एकेडमिक अलाउंस क्या है, फाइव थाउजेंड से लेकर twenty thousand depending on different types of courses, ठीक है। हमने प्री मैट्रिक देख लिया, हमने पोस्ट मैट्रिक देख लिया। अब हम बात करते हैं टॉप क्लास स्कूल एजुकेशन के बारे में। तो देखिए अगर हम बात करें टॉप क्लास स्कूल एजुकेशन की, तो टॉप क्लास स्कूल एजुकेशन के अंदर स्कॉलरशिप जो बच्चे को दिया जाएगा वो एक तरह से प्रीमियर स्कूल में पढ़ने के लिए दिया जाएगा, ठीक है। जो बेस्ट प्राइवेट स्कूल होते हैं उस उसमें पढ़ने के लिए बच्चे को स्कॉलरशिप दिया जाएगा। जो एडमिशन होगा वो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी द्वारा एडमिशन दिया, लिया जाएगा क्लास नाइन्थ और क्लास इलेवेंथ में। एक एग्ज़ाम होता है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी लेती है, अगर बच्चे क्वालिफाई कर जाता है, साथ में कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अगर उसको मीट कर रहा है तो उसको फिर स्कॉलरशिप दिया जाएगा, ठीक है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया लगभग सेम है, ढाई लाख रुपए पर एनम से इनकम ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और थर्टी परसेंट जो जो सीट होगी वो गर्ल्स के लिए रिजर्व रहेगा, ठीक है। अब स्कॉलरशिप दिया कितना जाएगा, तो देखो क्लास नाइन्थ और क्लास टेंथ में अगर बच्चा पढ़ रहा है तो पर एनम उसको सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ दिया जाएगा, और ये क्लास इलेवंथ और क्लास ट्वेल्थ में पढ़ रहा है तो एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये पर एनम दिया जाएगा। ये याद रखिएगा, ये जो स्कॉलरशिप है ये ट्यूशन फीस, हॉस्टल फीस और कुछ अदर चार्जेस जो स्कूल्स के होंगे वो कवर करेगा, ठीक है। Seventy five thousand for class ninth and tenth, one lakh twenty five thousand per annum for class eleven and twelfth, ठीक है। टॉप क्लास स्कूल एजुकेशन की बात हो गई। अब बात करते हैं top class, top class education college. Eligibility criteria लगभग सेम है, ढाई लाख रुपए मैक्सिमम इनकम होनी चाहिए, उस, उससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। थर्टी परसेंट स्लॉट जो है वो गर्ल्स के लिए रिजर्व रहेगा। अब इसमें एक बात याद रखिएगा, हमने इससे पहले पढ़ा है कि मैक्सिमम जो है वो दो लड़के ही अलाउ हो सकते हैं किसी पेरेंट्स के, लेकिन गर्ल्स पे रिस्ट्रिक्शन नहीं है। लेकिन top class education in college scholarship की बात करें तो benefit will not be provided to more than two sibling. Sibling की बात कर रहे हैं, अगर किसी पेरेंट्स की तीन लड़कियां हैं तो मैक्सिमम दो लड़कियां ही top class education in college के लिए एप्लीकेबल होंगी, अलाउ होंगी, ठीक है। तो याद रखना ये सिर्फ और सिर्फ maximum two siblings in a family को ही दिया जा सकता है, चाहे लड़के दो हो या लड़कियां दो हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैक्सिमम दो सिबलिंग्स ज़्यादा नहीं दिया जाएगा। ये कंडीशन याद रखना, अनलाइक अदर, क्योंकि इसमें जो कि और सारी जो कंपनी पढ़े उसमें हमने कुछ डिफरेंट पढ़ा है, ठीक है। असिस्टेंस की बात करें तो ट्यूशन फ़ी और नॉन रिफंडेबल फीस के लिए जो मैक्सिमम प्राइवेट सेक्टर इंस्टीट्यूशन, जो अगर बच्चे कोई प्राइवेट सेक्टर इंस्टीट्यूशन में एडमिशन ले रहा है सो मैक्सिमम असिस्टेंस दो लाख रुपए दिया जाएगा पर ईयर, और इनके साथ कमर्शियल पायलट कोर्स कोई ले रहा है तो फिर तीन लाख पचहत्तर हज़ार रुपये महीना।
sorry three point seven five lakh per year के हिसाब से उसको अमाउंट असिस्टेंस दिया जाएगा, ठीक है। प्राइवेट सेक्टर केस में टू लाख पर ईयर और कमर्शियल पायलट कोई कोर्स करा तो three point seven five lakh per year, ठीक है। साथ में लिव इन एक्सपेंसेस दिया जाएगा three thousand per month, book and stationery के लिए फाइव थाउजेंड पर एनम दिया जाएगा और लैपटॉप और कंप्यूटर के लिए वन टाइम सपोर्ट दिया जाएगा मैक्सिमम फोर्टी फाइव थाउजेंड, ठीक है। असिस्टेंस की बात हो गई, असिस्टेंस की बात हो गई। अब बात करते हैं कंस्ट्रक्शन ऑफ हॉस्टल, जो कि हमारा एक आखिरी कंपोनेंट। तो देखिए, अगर hostel construction north east region में हो रहा है या फिर हिमालयन रीजन में हो रहा है तो मैक्सिमम जो कॉस्ट नॉर्म है वो 3.5 लाख पर स्टूडेंट के हिसाब से दिया जाएगा और जो रेस्ट ऑफ द कंट्री है उसमें मैक्सिमम जो कॉस्ट नॉर्म होगा वो 3 लाख पर सीट या फिर पर स्टूडेंट के हिसाब से दिया होगा, ठीक है। जो अमाउंट ऑफ ग्रांट रिलीज़ किया जाएगा गवर्नमेंट द्वारा या फिर स्टेट गवर्नमेंट द्वारा वो तीन इंस्टॉलमेंट में रिलीज़ किया जाएगा, फिफ्टी, फोर्टी फाइव, फाइव, ठीक है, एक साथ रिलीज़ नहीं किया जाएगा। ओके, समझ में आ गया कॉस्ट नॉर्म क्या है। जो कॉस्ट शेयरिंग पैटर्न है, क्योंकि हमने बोला कि सिर्फ दो कंपोनेंट जो है वो सेंट्रल सेक्टर है, रेस्ट सेंट्रली स्पॉन्सर्ड है। तो construction hostel centrally sponsored case, centrally sponsored है इस स्कीम के अंदर। जो कॉस्ट पैटर्न शेयरिंग पैटर्न है इनकेस ऑफ बॉयज़ हॉस्टल तो sixty percent central government share करेगी, forty percent state government share करेगी। गर्ल्स हॉस्टल केस में ninety percent central government share करेगी, टेन परसेंट स्टेट गवर्नमेंट शेयर करेगी। और अगर कोई हॉस्टल नॉर्थ ईस्ट रीजन में बन रहा है या फिर हिमालयन रीजन बन रहा है तो ninety percent central government share करेगी और ten percent state government share करेगी, ठीक है। लेकिन एक बात याद रखना, अगर किसी हम रिप्यूटेड इंस्टीट्यूशन की बात करें, वो रिप्यूटेड इंस्टीट्यूशन जिसकी एन आई आर एफ रैंकिंग में रैंक है, कोई पर्टिकुलर रैंक है, तो उस केस में जो सेंट्रल असिस्टेंस है वो हंड्रेड परसेंट दिया जाएगा, ठीक है। उस केस में कोई कॉस्ट शेयरिंग पैटर्न नहीं होगा, सेंट्रल गवर्नमेंट पूरा पूरा हंड्रेड परसेंट देगी फॉर कंस्ट्रक्शन ऑफ हॉस्टल। अगर वो पर्टिकुलर इंस्टीट्यूशन रिप्यूटेड इंस्टीट्यूशन के अंदर आता है, मतलब N I R F ranking के अंदर उसको रैंक कोई मिला हुआ है, तो हंड्रेड परसेंट असिस्टेंस जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट शेयर करेगी, ठीक है। तो <laughs> थोड़ा बहुत लंबा स्कीम था लेकिन हमने शायद कवर कर लिया है, ठीक है। ओके, थैंक यू फिर।